क्या होता अगर पीटर को रेडियो अक्टिव स्पाइडर ने नहीं काटा होता बलकि पीटर ही एक रेडियो अक्टिव स्पाइडर को काट लेता या उसे खा लेता देखो ऐसा एक कॉमिक में हो चुका है और पता नहीं क्यूं कोई इसके बारे में बात ही नहीं करता हुआ य तब तक मर चुका था तो अब वो spider तो काल को नहीं काट सकता था बट कार्ल नहीं उस पाइडर को खा लिया और फिर काल का शरी धेर सारी radioactive spiders का हाइव बन गया और वो एक के बाद एक अपने parents को खा गया और फिर कुछ बच्चों को भी बट ये देखने में बहुत gross था शायद इसलिए इस कॉमिक के बारे में कोई बात नहीं करता तो अब आप जानी गए होंगे कि